चाली मुक्तियां दी याद विचे हर साल लगणवाला मेला मागी सिरी मुक्सर सहेब जी दी पावन तर्ती दे 13, 14, 15 जनवरी नूं बड़ी शर्दा दे पावना दे नलमन आया जानता है एओ पुवित्तर स्थान है जिते सिखांदे दस्वें गुरू शिरी गुरु गोबेन सिंग साहेब जी ने अपने चाली सिंगांदी टुट्टी गंडी सी ते सिंगांवलों देते बिदावे नूं पाड़े आ सी इस जगा शहीद होए चाली सिंगा नूं मुक्ती दिती सी उस वेले दी गल है जद मई 1744 इसवी नूं सिरी अनंदपुर सहेब दे किले नूं मुगल हकूमत दियां फोजावलों की रापाले आ सी शिरी गुरु गोबिन सिंग साहिब जी ने काफी दिन मुगला नल युद गीता इस मौक के हालात इस तरह दे हो गय सन कि शिरी गुरु गोबिन सिंग साहिब जी ते सिंगां कोल खान पीन लई राशन बिलकुल खतम हो चुका सी सिंगा कोलों पुखे रहके जांग लड़ना मुश्किल हो गया सी इस मौके चाली सिंगा वलों बगावत करके शिरी गुरु गोबिन सिंग साहिब जिनू किहा गया कि गुरु जी उन साड़े कोलों पुखे रहके जांग नहीं लड़ी जा सकती ते इर्ना चाली सिंगां वलों गुरु गोबिन सिंग जी नूँ एक कागज उपर बेदावा लेके दे देता सी इस विचे लिख्या सी कि असी आपने कारवाल चा रहे हां असी तेरे सिख नहीं ते तुम साथा गुरु नहीं सिखा ने गुरु जी नूँ एक बेदावा देके अनंदपुर सहब तो चाले पादते पर जद इस सिंग आपने कारवापस पुझे ता इनना सिंगां दियां कारवालियां ने जद पुछिया कि तुसी कारवापस मोड़ाए हो तो उन्हा केहा कि असी शिरीगुरु गोबिन सिंग साहिब जी नूँ बेदावा देके आए हां तो उन्हा दियां कारवालियां ने केहा तुसी मुसीबत विच आपने गुरु जी नू एकला चड़के आए हो कोई मसीबत विच आपने गुरु नो इस तरह बेमख हो के किमें छड़के आ सकता है उन्हा केहा कि ज़े तुसी इस मसीबत विच गुरु जी नाल नहीं रह सकते तो तुहाड़े ते लानत है लोहन तुसी आज चूड़ियां पालवो ते लोग के कार विच बैजाओ ते तुहाड़ी जगा असी गुरु जी दा साते लिग जानती है ये सुनके उन्हा दी गहरत जाग पई ते ओ शिरी गुरु गोबिन सिंग साहिब जी दी पालवेच वापस चाल पई शीरी गुरु गोबिन सिंह साहिब जी परवार समेद अनांधपुर सहब दा किला चाठ चुके सी गुरु जी दी तलाश व्यच चल्दे चल्दे इस सिंग खिदराने दी टाबते पहुँच गयो दुझे पासे शिरी गुरु गोबे सिंग साहिब जी दा पिच्छा कर दी मुगल हकूमत दी फौज गुरु जी दी तलाश विच इस खिदराने दी टाप दे पहुँच गई जित्ती उना दा मुकाबला इते पुझे चाली सिंगा नल हो गया इस जगा ते बहुत ही कमसान दा युद्ध होया ते इस युद्ध विच मुगल फौजान दे नाल सिंगा योद्याने में शिहीदियां प्रापत कीतियां परिवार विचोड़े तो बाद शिरिगुरु गोबिन सिंग साहिब जी मुगल फौजाना जंग करते होय अनंदपुर सहब धोन जैतों ते लवां कलां कोट कपूरा खारा आद पिंड विचों हुंदे होय खदराने दी टाप दे पुझे जिते 2100 बाट समद नू उन्हा अपने जीवन दी आखरी ते फैसला कोन जंग लड़ी सी जद शिरिगुरु गोबिन सिंग साहिब जी इस स्थान ते पुझे तो उन्हान ने देख्या कि मेरे सिंग शहीद हो गए हन पर जद उन्हा इस दरख्त जो वन आज तक शिशोबित है नल अपना कोडा बनेया ते उन्हा दे सिंगां विचों एक सिंग सहक रहा सी जद शिरिगुरु गोबिन सिंग साहिब जी ने जाके उस सिंग नूँ अपनी गोदी विच बिठाया ते उसते चेरे नूँ अपने कमर का सेना साफ कीता ता उन्हान नूँ पहचान आई कि एते मेरा सिंग पाई महा सिंग है गुरुजी ने पुचिया तापाई महा सिंग जीदा सेर शर्म नल चुके होया सी पर उस्ते सा चल रहे सन गुरुजी ने पुचिया कि महा सिंग मंग की मंगदा है महा सिंग ने सहक दे होए कि हा गुरुजी साथों पहुत वड़ी पुल हो गई सी सानु माफ कर दियो जू असी गलती नालता अनू बेदावा देके आये सी उसनू फाड दियो ते सानू बक्ष दियो तुसी बक्ष नहार स्वामी हो साधी टुटी गंड लो गुरु जी ने बेदावा अपनी कमर विचो गड के पाड देता ते पाई महा सिंग नू कोट के आपनी चाती ना लालया इस मौके गुरु गोमिन सिंग जी ने आपने चाली सिंगा नू खिताब दिते किसे नू दास हजारी ते किसे नू वी हजारी इस तरह इस जगा गुरु जी ने आपने चाली सिंगा दी टुटी गंडी ते इस जगा ते होन गुर्द्वारा से री टुट्टी गंडी साहिब शुशोबित है हर साल चाली मुक्तिया दी याद वेच माग महीने देवेच शहीदी जोड मेला मनाया जान्दा है जिस वेच देश्व देशां तो लखांदी तदाद वेच सेख संगा तते अनेक काही शर्दालो नतमस तक होके गुरुबाणी ना जुड़के आपना जीवन सफल बनाओंदे हन ते गुरुजी दा आशिरवाद प्रापत करते हन अम्हीद काादनों दोस्तानूं मागी दे मेले दे त्योहार दे सबांद वेचे जानकरी पसांद आई होगेगी इसनूं अपने होरां दोस्तान दे नाल भी शेर ज़रूर करना ते चैनल नो सब्सक्राइब ज़रूर करना मुड में लांगे एक होर नवी जान करी देना ता तक देले साथ स्रिय काल